Hello everyone, welcome to the YouTube channel of Hopes and Dreams Universal School. Subscribe our channel and press the bell icon button to get the notification of our new videos. Thank you.
Hello good morning student आज हम करेंगे क्लास फ़र्स्ट का चैप्टर फोर शब्द और वाक्य वर्ड एंड सेंटेंस तो हर बार की तरह वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि ये वीडियो आप अपने पेरेंट्स या बड़े ब्रदर सिस्टर के साथ बैठ के देखोगे और आप अपनी बुक में साथ साथ रीड करोगे। ओके? तो let's start. बच्चों, वर्णों के मिलने से शब्द बनते हैं। शब्द किससे बनते हैं? वर्णों के मिलने से। प्रत्येक सार्थक शब्द का कोई ना कोई अर्थ अवश्य होता है। जो सार्थक शब्द होते हैं, उनका अर्थ ज़रूर होता है। दो तरह के शब्द होते हैं, निर्थक और सार्थक। निर्थक का कोई अर्थ नहीं होता और सार्थक शब्द का कोई ना कोई अर्थ अवश्य होता है। दो या दो से अधिक वर्णों से मिलकर बने सार्थक वर्ण समूह को शब्द कहते हैं। ये आपका क्वेश्चन भी है, आपको अपनी नोटबुक में करना है। उसका आंसर ये लिखोगे, क्वेश्चन होगा शब्द किसे कहते हैं। दो या दो से अधिक वर्णों से मिलकर बने सार्थक वर्ण समूह को शब्द कहते हैं। अब पढ़िए और समझिए, ये आपके सामने पिक्चर्स हैं, इनको देखो समझो। ये क्या है? फल, फ प्लस ल, फल। कमल, कमल, कमल। अचकन, अ प्लस च प्लस क प्लस न, मिलके क्या बन गया? अचकन। उपरोक्त वर्णों को जब मिलाकर हमने पढ़ा तो प्रत्येक शब्द का कुछ न कुछ अर्थ निकला। निकला ना, हमने फल पढ़ा है ना, अचकन पढ़ा, अर्थ निकला ना, तो ये क्या है? शब्द हैं। अब निम्नलिखित को पढ़िए, ल फ लफ, इनका मीनिंग नहीं निकल रहा ना। फ ल फल का मीनिंग था, फल होता है, तो वो सार्थक था। ल फ लफ, ये निर्थक है। ल म क लमक, कोई अर्थ नहीं बना इसका निकला। अ न चक अनचक, नहीं ना। अब इन वर्णों को मिलाकर पढ़ने से कोई अर्थ नहीं निकलता है ना, तो ये निर्थक हो गए। अतः वर्णों के सार्थक समूह को ही शब्द कहा जाता है। जो सार्थक, जिनका मीनिंग निकलता हो, अर्थ निकलता हो, उनके समूह को ही शब्द कहा जाता है। इसी प्रकार कुछ वर्णों पर स्वरों की मात्राएं लगाने पर भी शब्द बनते हैं। जैसे ह, ई, र, न, हिरन। ये पिक्चर है हिरन। अब इनमें ई की मात्रा लगी है ना। साबुन, साबुन। मछली, मछली। कुछ शब्द संयुक्ताक्षरों द्वारा भी बनाए जाते हैं, जैसे ये क्या है, पत्ता। इसमें त की डबल आवाज़ आ रही है, आधा त की, है ना। तो कैसे लिखेंगे, पत्ता। गुब्बारा, गुब्बारा। बच्चा, बच्चा। इसमें आधे च, आधे ब, आधे त की भी आवाज़ आ रही है। ओके, अब हम पढ़ेंगे वाक्य। शब्द का आपको मैंने समझा दिया है, अब हम पढ़ रहे हैं वाक्य। शब्दों को सार्थक क्रम में रखने से वाक्य बनता है। शब्दों को सार्थक क्रम में रखने से वाक्य बनता है। निम्न प्रकार के वाक्य अर्थ को सही प्रकार से स्पष्ट करते हैं। ठीक है, अब ये पिक्चर है, जैसे आपको एग्जांपल दे रही हूँ, दोनों पिक्चर्स हैं। रही है पढ़ा बच्चों को शिक्षिका, तो ये सही है? नहीं है ना, इसका अर्थ नहीं निकला। इसका सही अर्थ क्या निकला है? शिक्षिका बच्चों को पढ़ा रही है, ये सही है, है ना। तो ये सार्थक हो गया। है किसान हल जोत रहा, ये रॉन्ग है, इसका कोई अर्थ नहीं है ना, तो ये वाक्य नहीं बन रहा है ना, क्योंकि अर्थ नहीं निकल रहा। किसान हल जोत रहा है, इसका अर्थ निकल रहा है, तो ये क्या है, वाक्य। यहाँ चित्र के नीचे आए पहले दोनों वाक्यों से अर्थ स्पष्ट नहीं हो रहा, क्योंकि इन दोनों वाक्यों में शब्दों का क्रम सही नहीं है। दोनों चित्रों के नीचे आए दूसरे वाक्य अर्थ को पूर्ण रूप से स्पष्ट कर रहे हैं, कर रहे हैं ना पूर्ण रूप से स्पष्ट। तो पहले वाक्य से पता चलता है कि शिक्षिका बच्चों को पढ़ा रही है और दूसरे वाक्य से पता चलता है किसान खेत में हल जोत रहा है। इन दोनों का मीनिंग निकल रहा है, पूर्ण रूप से स्पष्ट कर रहे हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन आता है वाक्य किसे कहते हैं। इसका आंसर है शब्दों का सार्थक समूह वाक्य कहलाता है। तो हमने ये पूरे चैप्टर से क्या सीखा? अब दो या दो से अधिक वर्णों से मिलकर बने सार्थक वर्ण समूह को वेरी गुड शब्द कहते हैं। ये आपका क्वेश्चन है, शब्द किसे कहते हैं, वाक्य किसे कहते हैं, ये आपने अपनी नोटबुक में करना है। शब्दों का सार्थक समूह वाक्य कहलाता है। अब हम करेंगे अभ्यास। अब आपने पूरा चैप्टर रीड कर लिया, अब आप एग्जाम्पल के साथ शब्द बनाएंगे, ठीक है। अब हमारे पास ये बीच में है सर्कल में ब, और ये तीन लेटर दिए गए हैं क स त, तो इनको इसके साथ मिला के वर्ड बनाने हैं। क ब कब, स ब सब, त ब तब। ऐसे ये न ल नल, ह ल हल, फ ल फल। ओके, अंडरस्टैंड? आ गया समझ आपको?
ठीक है? आगे है चित्र पहचान कर उसके नाम के पहले वर्ण पर गोला बनाइए, पहले अक्षर पर। अब ये क्या है? खरगोश। ये नीचे थ्री ऑप्शन दिए हुए न से बनता है खरगोश। पहला अक्षर क्या आता है? वेरी गुड, खरगोश। ख ख पे गोला लगाएँगे। और ये क्या है? घड़ा। देखो कहाँ है, घड़े में से पहली साउंड कौन सी आ रही है? घ घ पे गोला लगाएँगे। ये आप बताओगे क्या है ये? यस, मछली। तो कहाँ से स्टार्ट होती है ये? वेरी गुड, म। तो म पे गोला लगाएँगे। अब दिए गए चित्रों को देखकर वाक्य पूरे कीजिए। अब आपको वाक्य सेंटेंस पूरे करने हैं। ये क्या है? अब बाकी सारा लिखा हुआ है और आपको ये पिक्चर देखनी है और यहाँ फिल करना है। डैश नृत्य कर रहा है। कौन नृत्य कर रहा है? मोर। डैश पूरब से निकलता है। कौन निकलता है पूरब से? वेरी गुड, सूरज पूरब से निकलता है। डैश खाना बना रही है। कौन खाना बनाता है आपके घर पे? मम्मा बनाते हैं ना? यस, यहाँ लिखेंगे माँ खाना बना रही है। अब दिए गए चित्रों का उनके सही नाम से मिलान कीजिए। ये तो मैच करने हैं, आपने सीनियर केजी में भी किया है ना, ये बहुत इजी है। पिक्चर देखना है और उसके साथ नेम के साथ मैच करना है। ये है हाथी, यहाँ मैच होगा मोर, मोर, पेड़, पेड़, रथ, रथ, झंडा, झंडा, महल, महल। Okay, thank you so much. ये वीडियो आप देखिए और कमेंट में दोनों क्वेश्चंस के आंसर लिखिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much. Have.